साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे Krishna करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री Krishna Chaitanya प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. <clears throat> Hare Krishna. सभी भक्तों का स्वागत है हमारे chaitanya charitamrita के उनतालीसवें सत्र में। बीच में तीन चार दिन हमारी Katha नहीं हुई, लेकिन ऐसा लग रहा था कि मानो बहुत दिन से जो है वो chaitanya charitamrita पे हमने चर्चा नहीं की है। तो हमने हमारे पिछले सत्र में हमने अंत्यलीला इसका पंद्रहवां अध्याय इसके ऊपर चर्चा की थी कि किस प्रकार से जब महाप्रभु दर्शन के लिए जाते हैं जगन्नाथ जी के, तो वहाँ पर वो भगवान के दिव्य गुणों से आकर्षित हो जाते हैं और भगवान श्री Krishna के जो पांच गुण हैं विशेष, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, और उनकी जो पांच इंद्रियां हैं वो इस प्रकार से आकर्षित हो जाती है गुणों की तरफ कि महाप्रभु अचेत होकर वहीं पे गिर जाते हैं। और फिर जब उन्हें घर पर लाया जाता है तब वो कुछ श्लोक सुनाते हैं जो श्रीमती राधा रानी द्वारा विशाखा को कहा गए थे। उस श्लोक का आस्वादन करते हुए अलग-अलग अर्थ जो है वो उसका बताते हैं कि किस प्रकार से जो है वो पांचों इंद्रियां जब मन के ऊपर, जो मन एक घोड़ा है, उस घोड़े के ऊपर जब सारी इंद्रियां आरूढ़ हो जाती है और तब वो घोड़ा जो है वो पांच दिशाओं में अलग-अलग भागता है और उसका जान चला जाता है, उसका प्राण चला जाता है। तो इस प्रकार से कृष्ण के प्रति जो है वो आकर्षित होते हैं महाप्रभु श्रीमती राधारानी के भाव में। और इस प्रकार से और एक बार जब वो समुद्र स्नान के लिए जा रहे होते हैं तब एक पुष्प उद्यान में प्रवेश कर जाते हैं और जब पुष्प उद्यान में प्रवेश कर जाते हैं तो जिस प्रकार से रासलीला के बीच में ही जब कृष्ण अंतर्धान हो गए थे श्रीमती राधारानी को लेके, तो सारी गोपियां जो कृष्ण को ढूंढ रही थी, वृक्षों को पूछ रही थी, उसी भाव में महाप्रभु उन गोपियों के साथ सम्मिलित होकर के जो है वो मानो वृक्षों को पूछ रहे थे, लताओं को पूछ रहे थे, फलों को पूछ रहे थे। इस प्रकार से जो है वो पूछते पूछते श्रीमती ये, ये जो गोपी के भाव में जिस प्रकार से गोपियां कृष्ण को ढूंढ रही थी, उसी प्रकार से महाप्रभु उसी भाव में कृष्ण को ढूंढते हुए जा रहे थे। और फिर हमने देखा कि इस प्रकार से सारे भक्त वहां पर पहुंच जाते हैं, महाप्रभु को सचेत करते हैं कृष्ण का कीर्तन करके, और उसके पश्चात जो है वो समुद्र स्नान करके पुनः वापस लौटते हैं। तो इस प्रकार से महाप्रभु जो है वो जगन्नाथपुरी में निवास करते हैं। और जो खास करके आखिर के जो बारह साल है उसमें महाप्रभु का जो शारीरिक कार्य था वो केवल बाह्य रूप से हुआ करता था। जिस प्रकार से कविराज गोस्वामी उदाहरण देते हैं, कुम्हार का चाक जो होता है एक बार उसे आप घुमा देंगे तो वो घूमता रहता है, उसी प्रकार से महाप्रभु के सारे शारीरिक कार्य जो है वो हुआ करते थे। <clears throat> और महाप्रभु जो है वो केवल स्वरूप दामोदर और राय रामानंद इनको लेके ही जो है वो अपना उन्माद जो है वो प्रकट किया करते थे। तो इस प्रकार से आज हम लोग सोलहवां अध्याय प्रारंभ करने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है चैतन्य महाप्रभु के द्वारा कृष्ण के अधरों का अमृत का पान करना। तो इसके पहले श्लोक में <clears throat> कविराज गोस्वामी चैतन्य महाप्रभु को प्रणाम करते हुए कहते हैं, वंदे श्री कृष्ण चैतन्यम कृष्ण भावामृतम हि यः आस्वाद्य आस्वादयन भक्तान प्रेम दीक्षाम अशिक्षयत। कहते हैं कि वंदे श्री कृष्ण चैतन्यम, उन श्री चैतन्य महाप्रभु को मैं प्रणाम करता हूँ। क्या किया है जिन्होंने? कृष्ण भावामृतम ही यह, जो कृष्ण भाव का जो अमृत है, और उसका जो सागर है, आस्वाद्य आस्वादयन, स्वयं आस्वाद ले रहे हैं और दूसरों को आस्वादन करा रहे हैं। किसका? प्रेम। जो Krishna का प्रेम है उसका स्वयं आस्वादन कर रहे हैं और दूसरों को भी आस्वादित कर रहे हैं। दिक-, प्रेम दीक्षाम अशिक्षयत, सारे लोगों को उन्होंने दीक्षा दी है इस Krishna के प्रेम अमृत में, और उसकी जो है वो शिक्षा महाप्रभु प्रदान कर रहे हैं। एई मत महाप्रभु रहे न नीलाचले, भक्तगण संगे सदा प्रेम विह्वले। इस प्रकार से महाप्रभु हमेशा प्रेम में विवल होते हुए अपने भक्तों के संग में जो है वो नीलाचल में वास किया करते थे। हर साल की तरह इस साल भी बंगाल से कई भक्त महाप्रभु को मिलने के लिए आए। कविराज गोस्वामी ने लगभग हर एक अध्याय में इसका वर्णन किया हुआ है कि किस प्रकार से बंगाल से भक्त आया करते थे और अलग-अलग अलग-अलग वृत्तांतों को वो सुनाते थे। एक बार उन्होंने बताया था कि किस प्रकार से शिवानंद सेन के कुत्ते का उद्धार किया था। इस प्रकार से बंगाल से कई भक्त आया करते थे, कभी शिवानंद सेन के लड़कों का उद्धार उन्होंने किससे किया, ऐसे अलग-अलग वृत्तांत सुनाया करते थे। तो अभी कविराज गोस्वामी बता रहे हैं कि इस साल भी बंगाल से सारे भक्त रथ यात्रा आदि महोत्सव देखने के लिए, महाप्रभु से मिलने के लिए पुरी में आते हैं। इस बार एक भक्त आता है बंगाल के भक्तों के साथ, जिसका नाम था कालिदास। ये जो कालिदास थे वो केवल Krishna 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 इस प्रकार से सदैव Krishna के नाम का जप और कीर्तन किया करते थे, बाकी उनसे मुख से कुछ भी अन्य नहीं निकलता था। बड़े महाभागवत ये भक्त थे। महाभागवत ते हो सरल उदार, Krishna नाम संकेते चालाय व्यवहार। बड़े महाभागवत थे, सरल स्वभाव के व्यक्ति थे और बहुत ही उदार थे। Krishna नाम संकेते चालाय व्यवहार, जो भी व्यवहारिक कार्य किया करते थे उसमें भी वो Krishna का नाम ही लिया करते थे। Krishna ऐसा करो, Krishna ऐसा ऐसा होना चाहिए। तो इस प्रकार से जो फांसे भी फेंकते थे कुछ खेलते वक्त, तो भी वो Krishna करके जो है वो पुकारा करते थे। तो इस प्रकार से वो जो थे हमारे रघुनाथ Das गोस्वामी, उनके वो चाचा लगते थे। मतलब सगे चाचा तो नहीं थे, क्योंकि रघुनाथ Das गोस्वामी गोवर्धन मुजुमदार इनके लड़के, लड़के थे, तो उनके जो सगे चाचा थे वो हिरण्य मुजुमदार थे। कालिदास इस साल <clears throat> सारे बंगाल के भक्तों के साथ जो है वो महाप्रभु से मिलने के लिए आते हैं। तो जो काली कालिदास जो थे ये रघुनाथ Das गोस्वामी के <clears throat> दूर के कोई संबंधी में चाचा लगते थे और बचपन से ही उन्हें एक आदत थी, वो हमेशा वैष्णव का झूठा महा महाप्रसाद जिसे हम कहते हैं वो खाया करते थे और उनका महाप्रसाद के ऊपर बिल्कुल विश्वास गाढ़ा था, तो इसलिए वो वैष्णव का झूठा ही वो ग्रहण किया करते थे। और अभी वो बूढ़े हो गए थे, लेकिन फिर भी उनकी वो आदत नहीं गई थी, अभी भी वो झूठा ही खाते थे। बंगाल के लगभग सभी वैष्णवों का झूठा प्रसाद उन्होंने ग्रहण किया था। और वो क्या किया करते थे, कुछ प्रसाद भेंट के रूप में लेके जाया करते थे, वैष्णव को देते थे और झूठन मांगते थे कि आपका झूठा दे दो। यदि वो कोई नहीं देता था तो छिपके से किसी न किसी प्रकार से वो ले ही लेते थे। तो एक वृत्तांत कविराज गोस्वामी सुनाते हैं कि कैसे उन्होंने बंगाल में हर एक भक्त का जो है वो झूठन प्राप्त किया था। फिर वो ब्राह्मण है, निम्न जाति का है, बड़ा है, नया आया हुआ भक्त है, सभी भक्तों का वो झूठन जो है वो ग्रहण किया करते थे। तो एक बार एक, अ, भूईमाली जाति, मतलब कोई निम्न जाति के एक भक्त थे जिनका नाम था झड़ू ठाकुर। तो इन झड़ू ठाकुर के पास जो है वो कालिदास आम भेंट लेके जाते हैं। जैसे अभी आम का सीजन चल रहा है तो आम वो भेंट लेके जाते हैं और झड़ू ठाकुर उनका बहुत अच्छे से स्वागत करते हैं कि आप इतने महान भक्त हैं, आइए मैं आपकी कैसी सेवा करूं। और कहते हैं कि किसी ब्राह्मण के घर से मैं प्रसाद मंगाऊं आपके लिए, मैं तो निम्न जाति का हूं इसलिए नहीं आपकी सेवा कर सकता। तो कालिदास कहते हैं कि नहीं नहीं, आपको ऐसा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, मैं तो केवल आपके दर्शन के लिए यहाँ पे आया था, आपका दर्शन मैंने पा लिया है, मेरा अभी जीवन सफल हो गया है, मैं अपने आप को कृतार्थ मान, मानता हूँ, आपकी चरणों की कोई धूल दे दीजिए, बहुत हो जाएगी। तो झड़ू ठाकुर कहते हैं कि देखो मैं तो निम्न जाति का हूँ, आपको ऐसे बोल, बोलना बिल्कुल शोभा नहीं देता है। फिर कालिदास कई सारे शास्त्रों के श्लोक सुनाते हैं, जैसे न मे अभक्त चतुर्वेदी मद्भक्त स्वपचः प्रियः। चारों वेदों का भी कोई जानकार व्यक्ति है लेकिन मेरा भक्त नहीं है तो वो मुझे प्रिय नहीं है। और कोई व्यक्ति है जो स्वपचः, जो चांडाल भी क्यों नहीं हो, फिर भी यदि मेरा भक्त है तो वो मुझे जो है वो अतीव प्रिय है। और प्रहलाद महाराज के प्रार्थनाओं को भी सुनाते हैं। विप्राद्विषड गुणयुताद अरविंद नाभ पादारविंद विमुखात् स्वपचम वरिष्ठम मन्ये तदर्पित मनोवचने हितार्थ प्राणम पुनाति सकुलम न तु भूरिमानः। विप्राद्विषड गुणयुतात् अरविंद नाभ पादारविंद विमुखात् स्वपचम वरिष्ठम, कि यदि कोई व्यक्ति ब्राह्मण कुल में जन्म लिया हो और कई सारे गुण उनके अंदर है, लेकिन फिर भी यदि भगवान पादारविंद विमुखात, भगवान से विमुख है, तो वो श्रेष्ठ नहीं है। और यदि कोई चांडाल भी है श्वपच, लेकिन वो भगवान का भक्त है तो वो उसे जो है वो श्रेष्ठ मानना चाहिए, क्योंकि वो जो ब्राह्मण है वो तो कुल का तो छोड़ दो, अपने स्वयं का भी उद्धार नहीं कर सकता यदि भगवान से विमुख है। लेकिन ये चांडाल जो है वो सारे परिवार का उद्धार जो है वो अपने कर सकता है। इस प्रकार से कई सारे श्लोक सुनाते हैं। तो जडू ठाकुर कहते हैं कि देखो आप जो बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही है, वो तो शास्त्र के वचन है, लेकिन मैं एक भक्त नहीं हूँ। तो इस प्रकार से उनकी चर्चा होती है। तो फिर वहाँ से कालिदास निकल पड़ते हैं और जडू ठाकुर उन्हें विदा करने के लिए थोड़े दूर तक अंतर तक वो जाते हैं। फिर कालिदास वहाँ से निकल जाते हैं आ-, आगे और जडू ठाकुर पुनः पीछे लौट के अपने घर आते हैं। तो जैसे ही जडू ठाकुर पीछे लौट के आते हैं, कालिदास पुनः पीछे मुड़ के आते हैं और जहाँ जहाँ पे उनके चरण गिरे थे जडू ठाकुर के, वहाँ की धूली लेके अपने माथे पे लगाते हैं और पुनः जाके जो है वो पीछे एक वृक्ष के पीछे छिप जाते हैं। तो जडू ठाकुर अभी घर में आए तो जो आम उन्हें भेंट में मिले थे, जो कालिदास ने ही दिए थे, वो भगवान को भोग लगाते हैं और उनकी पत्नी और वो बैठ के उन आमों को चूस चूस कर खाते हैं। तो आम को जैसे उन्होंने खा लिया तो एक केले के पत्ते के ऊपर जो है वो आम के अंदर की गुठलियाँ और उसके छिलके जो है वो उसमें वो एकत्रित करते हैं और सारे आम चूस के खाने के पश्चात वो केले के पत्ते को उठा के उनकी पत्नी, जडू ठाकुर की पत्नी जो वो कूड़ादान में फेंक देती है। और वो जब घर के अंदर चली जाती है तब जो है वो कालिदास वहाँ से छिपके से आते हैं और उस केले के छिलके में से सारे गुठलियों को निकाल के जो है वो चूस चूस के उनका महाप्रसाद का प्रेमावेश में होकर आस्वादन करते हैं। तो इस प्रकार से कविराज गोस्वामी सुना रहे हैं कि वही कालिदास जिसने सारे बंगाल के भक्तों का महाप्रसाद लिया था, वही अभी जगन्नाथपुरी में महाप्रभु से मिलने के लिए जो है वो आए हुए हैं। तो महाप्रभु का दैनंदिन नित्यक्रम था कि वो जगन्नाथ जी के दर्शन के लिए जाया करते थे और गोविंद भी उनके साथ दर्शन के लिए जाते थे। तो सिंहद्वार के उत्तर में 22 सीढ़ियां चढ़कर जगन्नाथ जी के मंदिर में प्रवेश किया जाता है। आपको भी पता होगा वो 22 सीढ़ियां अभी भी है। और उसके नीचे, सबसे नीचे एक गड्ढा है जिसमें जो है वो जल होता है पैर धोने के लिए। तो महाप्रभु उस गड्ढे से होकर अपने चरण का प्रक्षालन करके आगे जाते थे। और महाप्रभु ने गोविंद को बता के रखा था कि मैं जो मेरा पाद प्रक्षालित जल है वो किसी को नहीं देना है। तो कुछ भक्त थे महाप्रभु के अंतरंग पार्षद जो छिप छिप कर जो महाप्रभु का पादोदक जो है वो ग्रहण किया करते थे।
तो अभी कालिदास आया हुआ था, तो एक दिन की बात है कि महाप्रभु अपना पाद प्रक्षालन कर रहे थे और पाद प्रक्षालित जल जो आगे जा रहा था, जो कालिदास थे अपने हाथ फैलाकर वहां पर खड़े थे। एक दिन प्रभु तहा पाद प्रक्षालिते कालिदास आसीताहा पातिले न हाथे, अपने हाथ फैलाकर कालिदास बैठे हुए थे और पानी पी रहे थे महाप्रभु के सामने। महाप्रभु ने गोविंद को बता के रखा था कि किसी को मेरा पाद प्रक्षालित जल जो है वो नहीं देना है, लेकिन अभी ये कालिदास हाथ फैला के और पानी पी रहे, महाप्रभु पैर धो रहे हैं, कालिदास महाप्रभु के सामने पानी पी रहे हैं। एक अंजुली, दुई अंजुली, तीन अंजुली पीला, तबे महाप्रभु तारे निषेध करीला। एक दो तीन करके जब तीन अंजुली भर के पानी पी लिया, चरणों का धोया हुआ जल, तब महाप्रभु ने जो है उन्हें कह दिया अभी बस हो गया, बहुत हो गया। महाप्रभु क्यों पीने दिया जल, बाकी किसी को नहीं पीने देते थे? क्योंकि महाप्रभु सर्वज्ञ थे और महाप्रभु जानते थे कि कालिदास के हृदय में भक्तों के <clears throat> महाप्रसाद के ऊपर बहुत विश्वास है, तो वो भ-, भक्तों का उच्चिष्ट जूठन प्रसाद खाने में प्रवीण थे और उसके ऊपर उनका विश्वास था, इसलिए महाप्रभु ने जो है वो उन्हें भी ये कृपा प्रदान की। तो इस प्रकार से महाप्रभु जो है वो, अ, बाईस सीढ़ियां चढ़ने के पश्चात दक्षिण दिशा में ऊपर एक नरसिम्हा मंदिर है, उन्हें प्रणाम मंत्र क-, आ, बोलते थे और आगे जाते थे। नमस्ते नरसिंहाय प्रहलाद लाद दायिने हिरण्यकशिपुर्वक्षः शिलाटंक नखालये इतो नरसिंह परतो नरसिंह यतो यतो यामि ततो नरसिंह बहिर्नरसिंह हृदये नरसिंह नरसिंह मदीं शरणं प्रपद्ये। इस प्रकार से महाप्रभु प्रणाम करते हुए नरसिंहदेव को आगे जाते थे। <clears throat> तो ये नरसिंह प्रणाम महाप्रभु ने नरसिंहदेव को अर्पण किया हुआ है। नमस्ते नरसिंहाय, उन नरसिंहदेव को मैं प्रणाम करता हूँ। नमस्ते नरसिंह प्रहलाद आह्लाद दाई ने, जो प्रहलाद जी को भी जो है वो आनंद प्रदान करते हैं। हिरण्यकशिपुर वक्षः, हिरण्यकशिपु की छाती उनने जो है फाड़ दी है। किस प्रकार से? शिला टंक न खालये, जिस प्रकार से शिला अर्थ होता है पत्थर, एक बहुत बड़ा पत्थर है और उसे टंक यानी छन्नी, छन्नी से जो है वो फोड़ा जाए, इस प्रकार से जो है वो शिला को फोड़ा जाता है, उसी प्रकार से नखों, नाखूनों से अपने उन्होंने हिरण्यकशिपु का वक्ष यानी छाती जो है वो फाड़ दी है।
इतो नरसिंह परतो नरसिंह, यहाँ जहां जहां मैं देखता हूँ मुझे नरसिंह देव ही दिखते हैं। यतो यतो यामी ततो नरसिंह, बहिर् नरसिंह हृदय नरसिंह, नरसिंह भगवान मेरे बाहर भी है और अंदर भी है। नरसिंह मदिम शरणम प्रपद्ये, उन नरसिंह भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। तो श्रील प्रभुपाद जी ने जो नरसिंह आरती हमें दी है <clears throat> वो यहीं से ली हुई है, जब Chaitanya महाप्रभु प्रणाम किया करते थे नरसिंहदेव को। तो श्रील प्रभुपाद जी ने इसे जनरल आरती के रूप में सबके सामने प्रस्तुत किया है। और, अ, उसके आगे तव कर कमलवरे जो है वो दशावतार स्तोत्र का एक, अ, पंक्ति उन्होंने लिया है, एक स्टांजा, एक परिच्छेद लेके जो है वो इसे ऐड कर दिया है। ऐसी हमारी नरसिंह आरती बनती है। तो नरसिंह आरती, नरसिंह प्रणाम करके Chaitanya महाप्रभु, अ, जगन्नाथ जी को जो है वो प्रणाम करने के लिए जाते थे। तो जगन्नाथ जी का महाप्रभु ने जो है वो दर्शन लिया और जगन्नाथ जी का दर्शन लेने के पश्चात महाप्रभु घर पधारते हैं। जब घर ही, घर जा ही रहे अंदर तो देखते हैं दरवाजे के बाहर कालिदास जो है वो बैठा हुआ है। तो महाप्रभु अंदर जाते हैं, घर के अंदर भोजन पाते हैं और महाप्रभु समझ जाते हैं कि कालिदास क्यों बैठा है। तो महाप्रभु गोविंद को इशारा करते हैं और गोविंद इशारे से समझ जाते हैं और महाप्रभु का जो उच्चिष्ट महाप्रसाद है वो गोविंद जो है वो कालिदास को लाके देते हैं और कालिदास उन्हें पा लेता है। इस, अ, सुअवसर को पाकर कविराज गोस्वामी जो है वो भगवान के महाप्रसाद की और खास करके जो भक्तों का उच्चिष्ट प्रसाद है उसकी महिमा का गान करते हैं। वैष्णवेर शेष भक्षणेर एतेक महिमा, कालिदास पाऊ याइल प्रभुर कृपा सीमा। वैष्णवों का जो उच्चिष्ट है उसकी एक बहुत बड़ी महिमा है कि कालिदास को भी Chaitanya महाप्रभु की सर्वोत्कृष्ट उच्च सीमा तक जो है वो कृपा प्राप्त हो गई, क्योंकि वो भक्तों का उच्चिष्ट प्रसाद ग्रहण किया करता था। इसलिए कविराज गोस्वामी विनती करते हैं सारे भक्तों को, सारे श्रोताओं को, ताते वैष्णवेर झूठा खाओ छाड़ी तृष्णा लाज, यहाँ हईते पाइबा निज वांछित सब काज। सारी लज्जा सब कुछ छोड़ के वैष्णव का झूठा जो है वो आप खाइए और इससे क्या होगा, यहाँ हईते पाइबा निज वांछित काज, आपकी सारी इच्छाओं की पूर्ति हो जाएगी। इसलिए वैष्णव का उच्छिष्ट खाना चाहिए। कृष्णेर उच्छिष्ट होय महाप्रसाद नाम, भक्त शेष होइले महा महाप्रसाद आख्यान। Krishna का उच्छिष्ट है उसे कहा जाता है महाप्रसाद, लेकिन जो भक्तों का उच्छिष्ट होता है उसे कहते हैं महा महाप्रसाद, उसका ये नाम है। इसलिए कविराज गोस्वामी कहते हैं कि ये तीन चीजें हैं इस संसार में सबसे अधिक शक्तिशाली है।
भक्त पद धुली आर भक्त पद जल, भक्त भुक्त अवशेष तीन महाबल। भक्त पद धुली, भक्तों के चरणों की रज, भक्त पद जल, भक्तों का जो है वो पाद प्रक्षालन किया हुआ जल, और भक्त भुक्त अवशेष, उन्होंने महाप्रसाद का जो उच्चिष्ट है, ये तीन जो है वो महाबल है, बहुत शक्तिशाली है, इसलिए इनकी सेवा करना चाहिए। यही तीन सेवा होते Krishna प्रेम होय, पुनः पुनः सर्वशास्त्रे फुकारिया कोय। इन तीनों की सेवा यदि कोई व्यक्ति करता है तो Krishna प्रेम निश्चित रूप से उसे प्राप्त हो जाता है। कौन कहता है? सारे शास्त्र बार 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 यही जो है वो बोलते हैं। तीनों है ते Krishna, इन तीनों के साथ लेता है तो होए प्रेमेर उल्लास, उसे Krishna प्रेम निश्चित रूप से प्राप्त हो सकता है और उसके साक्षी जो है वो है कालिदास। तो इस प्रकार से Chaitanya महाप्रभु नीलाचल में थे और कालिदास के ऊपर कैसे उन्होंने कृपा की, इसका वृत्तांत हमने सुनाया हुआ है। <clears throat> एक बार की बात है, शिवानंद सेन जब महाप्रभु को मिलने के लिए आते हैं अपनी पत्नी के साथ, तो उनके साथ में जो उनका तीसरा लड़का पुरीदास, जिसे परमानंद Das ये नाम से भी हम लोग बोलते थे, तो पुरीदास आए हुए हैं और महाप्रभु, जैसे हम भी जब छोटे बच्चे को देखते हैं तो कहते हैं कि बोलो बोलो Krishna बोलो, आपका नाम बताओ। तो महाप्रभु भी जब पुरीदास को मिले तो महाप्रभु पुरीदास को कहने लगे, Krishna कह बलि प्रभु बले न बार बार, तबु Krishna नाम बालक ना करे उच्चार। महाप्रभु बोल रहे थे Krishna का बोलो, Krishna बोलो, लेकिन ये बालक Krishna का नाम ले ही नहीं रहा था। शिवानंद सेन भी उन्हें प्रयास कर रहे थे, अरे बोलो बोलो महाप्रभु बोल रहे हैं, <clears throat> लेकिन फिर भी जो है बालक Krishna का नाम बोल ही नहीं रहा था। महाप्रभु कह रहे अरे मैं पूरे जगत से Krishna का नाम बुलवा रहा हूं, लेकिन ये बालक अचेत वस्तुओं से भी मैंने Krishna का नाम बुलाया है, लेकिन ये बालक जो है वो Krishna का नाम नहीं ले रहा है। स्वरूप दामोदर कहते हैं कि महाप्रभु आपने तो इसे Krishna नाम में दीक्षा दी है, लेकिन मेरे, मेरे मतानुसार ये केवल मन में Krishna का नाम ले रहा है, जगत के सामने जो है वो इसका प्रकाश नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार से अन्य दिन वही बालक को जब महाप्रभु के सामने लाया गया, तब महाप्रभु कहते हैं पुरीदास कुछ सुनाओ, और पुरीदास सुनाने लगते हैं, श्रीवसो कवलयम अक्ष्णोर अंजनम उरसो महेंद्र मणिदाम वृंदावन रमणीनाम मंडनम अखिलम हरिर्जयति। क्या ये पुरीदास अभी छोटा बच्चा है, क्या कहते हैं? व्रज गोपांगनाओं के लिए श्रवसो कवलयम, जो उनके कानों के लिए Krishna जो है वो नील कमल के समान है। अक्ष्णोर अंजनम, Krishna उनके आंखों के अंजन के समान है। उर्सो महेंद्र मणिधाम, उनके वक्षस्थल पर जो है वो इंद्र नील मणियों के रत्नहार के समान जो है वो सुसज्जित है। अखिलम हरिर जयति, उन हरि की जय हो जय हो।
अभी ये बालक अभी तक कहीं पर कुछ सीखा नहीं है। सात वत्सेर शिशु नाही अध्ययन, ऐचे श्लोक करे लोकेर चमत्कार मन। ये सात वर्ष का शिशु अभी तक उसने कुछ कहाँ पर अध्ययन नहीं किया हुआ है। ऐसा श्लोक जब वो सुना रहा था, सारे भक्तों के मन जो है वो आश्चर्यचकित हो गए। Chaitanya प्रभुर ए कृपार महिमा ब्रह्मादि देव यार नाही पाय सीमा। इस प्रकार से जो है वो महाप्रभु की कृपा जिसके ऊपर है <clears throat> उसकी महिमा का क्या गान करे, ब्रह्मा जी भी ऐसी कृपा का जो है वो नहीं समझ सकते। और यही पुरीदास आगे चल के, आगे चल के जो है वो कवि कर्णपुर बनते हैं। महाप्रभु की इतनी कृपा जो है वो उनके ऊपर होती है। तो चार महीने के पश्चात सारे गौड़ीय भक्त अभी पुनः अपने प्रांत की तरफ प्रस्थान कर लेते हैं। जैसे हमने बताया था कि महाप्रभु तीन अवस्थाओं में हमेशा रहा करते थे, पूर्ण बाह्य अवस्था, अर्ध बाह्य अवस्था और पूर्ण निमग्न Krishna प्रेम में निमग्न अवस्था। तो जब चार महीने के लिए बंगाल के भक्त थे, महाप्रभु अपनी बाह्य अवस्था में रहा करते थे <clears throat> और जब ये पुनः लौट जाते थे तो महाप्रभु अपनी अंतरंग अवस्था, पुनः निमग्न अवस्था को जो है वो प्राप्त कर लेते थे। एक दिन की बात है, महाप्रभु जगन्नाथ जी के दर्शन करने के लिए जब जाते हैं, वहीं पर द्वारपाल महाप्रभु को प्रणाम करते हैं और महाप्रभु उसी द्वारपाल का हाथ पकड़ के पूछते हैं, Krishna कहाँ है, Krishna कहाँ है? तो द्वारपाल पकड़ के उन्हें जो है वो लेके जाते हैं और दिखाते हैं कि देखिए जगन्नाथ, यही Krishna है। जैसे महाप्रभु जगन्नाथ जी का दर्शन कर लेते हैं, महाप्रभु जो है वो केवल उन्हें लगता है कि मैं अभी नंद नंदन मुरली बजाने वाले श्री Krishna को देख रहा हूँ। और उसी समय जो है वो वहाँ पर गोपाल वल्लभ नाम का भोग वहाँ पर लगाया हुआ होता है जगन्नाथ जी को। शंख घंटे बजाकर जो है वो आरती होती है और आरती समाप्त होने के पश्चात पुजारीगण कुछ माला Chaitanya महाप्रभु को पहनाते हैं और भगवान का शेष प्रसाद जो है वो उन्हें देते हैं। तो उस प्रसाद की क्या महिमा, उसका आस्वाद तो दूर छोड़ो, थोड़ा सा कण ले लेते हैं, गान करते हैं। महाप्रभु के आंखों से अश्रु प्रवाहित हो रहे हैं और महाप्रभु बोल रहे हैं कि अमृत के भी स्वाद को इसने जो है वो लांग दिया है, ऐसा ये स्वादिष्ट प्रसाद। ए द्रव्य एत स्वाद कहाँ होइते आइल, कृष्णेर अधरामृत इते संचारिला। ये महाप्रसाद में इतना स्वाद कहाँ से आया है, भक्तों से पूछते हैं और कहते हैं कि कृष्णेर अधरामृत इथे संचारिला। अधर यानी ओठ, अमृत, तो Krishna का अधरामृत मतलब Krishna के ओठ से इस प्रसाद का स्पर्श हुआ है, इसलिए ये जो है वो इतना स्वाद इसमें आया हुआ है। और इस प्रकार से प्रेमवश महाप्रभु उसका अनुभव कर रहे हैं। लेकिन उन्मत्त होने ही वाले हैं, उन्मत्त दशा में प्रवेश करने वाले, लेकिन देखते हैं ये सारे लोग यहाँ पर जो है वो बाहर के जगन्नाथ जी के पुजारी आदि वहाँ पर है, इसलिए अपने अपने भाव को वो नियंत्रण करते हैं और सुकृति लभ्य फैला लव, सुकृति लभ्य फैला लव, सुकृति लभ्य फैला लव ऐसे चिल्लाते हैं। किसी को कुछ समझ में नहीं आता है। जो जगन्नाथ जी के सेवक होते हैं वो पूछते हैं महाप्रभु के इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ क्या है? प्रभु कहे ये दिला Krishna अधरामृत ब्रह्मादि दुर्लभ ये निंदा ये अमृत। कहते हैं कि Krishna का ये अधरामृत है, ये महाप्रसाद, ये ब्रह्मा जी को भी जो है वो दुर्लभ है। निंदा ये अमृत, अमृत की भी निंदा इसके सामने होती है, अमृत के भी स्वाद को इसने लांग दिया है, ऐसा ये भगवान का महाप्रसाद है। Krishna रय भुक्त शेष तार फेला नाम, तार एक लव ये पाए से ही भाग्यवान। जो है Krishna का जो भुक्त अवशेष, Krishna के द्वारा आस्वादन करने के पश्चात जो शेष जो है प्रसाद है, इसे कहते हैं फेला, इसका नाम है फेला। तार एक लव ये पाए से ही भाग्यवान, जो भाग्यवान है उसे ही जो है वो इसका कण मात्र प्राप्त हो सकता है इस प्रसाद का। सामान्य भाग्यवान जीव को भी ये प्रसाद नहीं मिल सकता, लेकिन Krishna की पूरी कृपा जिस व्यक्ति के ऊपर हो गई है उसी व्यक्ति को ये भगवान का जो है वो महाप्रसाद मिल सकता है। ऐसा कह के महाप्रभु उन सेवकों को विदा देते हैं और जो है वो अपने घर पर वापस लौटते हैं। दोपहर का भोजन महाप्रभु करते हैं, लेकिन उनके मन में केवल Krishna का अधरामृत उसका ही जो है वो स्मरण चल रहा है। संध्या के समय जब पुनः गोविंद के द्वारा जगन्नाथ जी का महाप्रसाद लाया गया, महाप्रभु के साथ सार्वभौम भट्टाचार्य, स्वरूप दामोदर, रामानंद राय, सारे भक्तों को महाप्रभु वो प्रसाद बांटते हैं और कहते हैं कि देखो इसका इसका आस्वाद तो दूर रहे, इसका गंध जो है वो मदमत्त करने वाला है, कैसा ये प्रसाद है। और महाप्रभु प्रसाद का गुणगान कर रहे हैं और Krishna का अधरामृत का ही जो है उनका स्मरण चल रहा है। महाप्रभु कहते हैं लवंग, मिर्ची, कर्पूर, इलायची, ये सब तो हमने पहले भी आस्वादन किया हुआ है, ये सब तो जो है वो केवल भौतिक पदार्थ है, लेकिन इनमें अभी इतना स्वाद, इतनी मधुरता, इतना गंध जो कैसे आया हुआ है, क्योंकि ये अभी असामान्य वस्तु है, क्योंकि ये अभी Krishna के अधरामृत से सिंचित महाप्रसाद कहलाया गया है। ताते एई द्रव्य Krishna अधर स्पर्श हैला, अधरेर गुण सब इहाते संचारिला। इस द्रव्य में, इस द्रव्य का अभी Krishna के अधर के साथ स्पर्श हुआ है और Krishna के अधरामृत से संचारित है, इसलिए ये अभी अद्भुत वस्तु हो गई है। अनेक सुकृते इहा हैयाचे संप्राप्ति, सबे एई आस्वाद कर करी महाभक्ति।
बहुत जन्म की सुकृति करने के पश्चात कोई व्यक्ति का सौभाग्य उदित हो जाता है, तब उसे इस महाप्रसाद का आस्वादन करने का जो है वो सौभाग्य प्राप्त हो सकता है। इसलिए बहुत ही अधिक अच्छा, अच्छे अच्छे मन से जो है वो इसका आप आस्वादन करो। सारे भक्त जो है वो हरि ध्वनि करते हुए इसका आस्वादन करते हैं। हमें भी जब हम भगवान का महाप्रसाद लेते हैं तब ये Krishna का अधरामृत है ऐसा सोच के जो है वो महाप्रसाद का आस्वादन हमने करना चाहिए। इस प्रकार से अभी महाप्रभु आस्वादन कर रहे हैं। रामानंद राय से कहते हैं कुछ हो जाए, कुछ सुनाओ इस मौके पर। और राय रामानंद हमें पता है कि किस प्रकार से महाप्रभु के मनोभाव को जान के जो है वो श्लोक सुनाया करते थे। <clears throat> अभी गोपी गीत का एक श्लोक जो है वो रामानंद राय सुनाते हैं, जिसमें Krishna के अधरामृत का ही वर्णन पाया जाता है। सुरतवर्धनम शोकनाशनम स्वरित वेणुना सुष्ठु चुंबितम इतर राग विस्मारणम नृणाम वितर वीरनस्ते अधरामृतम। तो गोपी गीत का श्लोक सुनाते हैं। सुरत वर्धनम हमारी कामनाओं को बढ़ाता है, शोक नाशनम सारे शोक को कम कर देता है, स्वरित वेणुना ये जो स्वर है वेणु से, सुष्टु चुंबितम जिन्हों जिन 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 जो जो वेणु Krishna के ओठों से चुंबन चुंबित है, इतर राग विस्मारणम नृणाम और इससे जो राग निकलता है वो सारे हमारी आसक्तियों को दूर कर देता है। वितर वीर नस्ते अधरामृतम, हे Krishna आपके अधरामृत को जो है वो हमें पान कराओ, पान कराओ। इस प्रकार से जो है वो गोपियों का गीत सुनाते हैं। श्लोक सुनी महाप्रभु महातुष्ट हैला, राधार उत्कंठा श्लोक पड़ी गिला। इस प्रकार से जब राय रामानंद के द्वारा ये श्लोक महाप्रभु ने सुना तो बहुत ही अधिक स्वयं जो है वो अर्थ उद्घाटित करते हैं और बहुत सुंदर वो Krishna के अधरामृत के महिमा का गान करने वाले श्लोकों को वो सुनाते हैं। आछुक नारी रकाय कहिते वासिये लाज, तुम्हार अधर बड़ दुष्ट राय। पुरुषे करे आकर्षण अपना पियाइते मन, अन्य रस सब पास राय। अचूक नारी रकाय कहिते वासिय लाज, तुम्हारा अधर बड़ दुष्ट राय। हे Krishna आपका जो अधर है, आपके जो ओठ है वो बड़े धृष्ट है, ये जो है वो बड़े ही निर्लज्ज है। अचूक नारी का हम जैसे नारियों को आकर्षित कर लेते हैं और सारी लज्जा को छोड़ने के लिए बाध्य कर देते हैं। पुरुषे करे आकर्षण, ये पुरुषों को भी आकर्षित करा देते हैं। जो जैसे ये जो वंशी है ये पुरुष जाति की है, बाम्बू इनकी जड़ है, बाम्बू से बनती है, इसलिए पुरुष जाति की है। अपने पियाते मन, इसे आप पान कराते हैं। अन्य रस सब पासराय, बाकी सारे रसों को आस्वादन को भुला देते हैं। ऐसे ये जो आपके अधरों का रस है।
सचेतन रहु दूरे अचेतन सचेतन करे, तोमार अधर बड़ बाजीगर। तोमार वेणु शुष्क ईंधन, तार जन्माय इंद्रिय मन, तारे अपना पियाई निरंतर। सचेतन रहो दूरे, अरे चेतन लोगों को तो छोड़ दो, अचेतन सचेतन करे, अचेतन वस्तुओं को भी सचेतन कर देने वाली तुम्हारा अधर बड़ बाजीगर। आप जो है वो आपके जो अधरामृत है वो तो जादूगर के समान है, सचेतन को आकर्षित कर लेता है लेकिन अचेतन वस्तुओं को भी सचेतना प्रदान कर देता है। तुम्हारे वेणु शुष्क ईंधन, ये जो है वो केवल सूखे हुए काष्ठ की बनी हुई आपकी वेणु, तार जन्माए इंद्रिय मन, उसके अंदर भी इंद्रिय और मन को जन्म देता है और तारे अपना पियाई निरंतर, और उसे भी निरंतर आप पिलाते रहते हैं अपने अधरों का पान, अधरों का अमृत जो है वो ये वेणु स्वयं उसका आस्वादन करती है और ये हमें चिल्ला चिल्ला के बोलती है आप भी आओ आस्वादन करो, आप भी आओ आस्वादन करो। इस प्रकार से आपकी अधरों की एडवर्टाइज करती है ये आपकी वेणु। अधर अमृत निज स्वरे संचारिया सेई बले, आकर्षय त्रिजगत जन। अमरा धर्म भय करी, रही यदि धैर्य धरी, सबे आमाय करे विडंबन। अधरामृत, एक तो पहले आपका ओठों का अमृत वो भी इतना महान है, और निज स्वरे उसके साथ साथ ये वंशी से निकलने वाली ध्वनि, ये दोनों क्या करते हैं, संचारिया से ही बले, ये दोनों बलपूर्वक जो है वो संचार करते हैं। और आकर्षय त्रिजगत मन, तीनों जगत के लोगों के मन को अपनी ओर आकर्षित कर लेती है। अमरा धर्म भय करी रही यदि धैर्य धरी, धर्म के भय के कारण यदि हम लोग हमारे धर्म रूपी धैर्य को यदि धारण करके खड़े रहते हैं, तबे आमाय करे विडंबन, तब ये वंशी की ध्वनि हमारी आलोचना करती है कि क्या तुम्हारे जीवन का लाभ है कि आप इसका पान नहीं कर पा रही है। निवी सखाय गुरु आगे, लज्जा धर्म कराय त्यागे, केशे धरी येन लया याय। आनी कराय तोमार दासी, शुनी लोक करे हासी, एई मत नारी रेना चाय। कैसी ये ध्वनि है वंशी की ध्वनि, क्या करती है? निवी शिखाए गुरु आगे, लज्जा धर्म कराए त्यागे, हमार, हमारे कमर पट्टों को ढीला कर देती है और बड़े बुजुर्ग लोगों के सामने हमारे लज्जा को त्याग करने के लिए बाध्य कर देती है और मानो केश को पकड़ के जो है वो हमें आपके सामने गिरा देती है, पटक देती है। आनी कराए तुम्हार दासी, आपकी दासी बना देती है। और जब लोग इसे सुनते हैं तो लोग हमारा हंसी मजाक उड़ाते हैं। यही मत नारी रहना चाहे, इस प्रकार से हमें नाचने के लिए बाध्य कर देती है ये आपकी ध्वनि।
अधरेर एई रीति आर शुन कुनीति से अधर सने यार मेला। से भक्ष भोज पान हय अमृत समान नाम तार हय Krishna फेला। ये अधर की ऐसी ही रीत है, Krishna के अधर के अमृत की यही रीत है। आर शुन कुनीति, उनकी और दूसरी दूसरी जो है वो अन्यायों को आप सुनो। क्या है? से अधर सने यार मेला, ये अधर का अमृत और वंशी की ध्वनि ये मिलकर जो है वो कई सारे अन्याय इस संसार के ऊपर करते हैं। से भक्ष भोज पान हय अमृत समान, Krishna जो भी खाते हैं, जो भी पीते हैं और जो बाद में उच्छिष्ट होता है वो सब जो है वो अमृत के समान ही हो जाता है। नाम तार हय Krishna फेला, और उसका नाम क्या हो जाता है? Krishna फेला, Krishna प्रसाद उसका जो है वो नाम हो जाता है। से फेलार एक लव ना पाय देवता सब एदंभे के बापति आय। बहु जन्म पुण्य करे तबे सुकृति नाम धरे से सुकृते तार लव पाय। से फेलार एक लव ना पाए देवता सब, सारे देवता भी जो है वो इस भगवान का जो उच्चिष्ट महाप्रसाद है उसके एक लव मात्र, उसके कण मात्र को भी नहीं पा सकते हैं। ए दम्बे के बाप पतियाय, कि कहते हैं कि उस शेष प्रसाद का गर्व तो देखो जो देवताओं को भी अलभ्य है। बहु जन्म पुण्य करे सुकृति तब नाम धरे, बहुत जन्म जन्मांतर किसी व्यक्ति ने गंवाया है और बहुत सारे पुण्य और सुकृति जब उसने अर्जित की है तब जाके से सुकृति तार लव पाए, उस सुकृति के बल पर उस भगवान के उच्चिष्ट प्रसाद का एक लव किसी व्यक्ति को प्राप्त हो सकता है। तो हमारा सौभाग्य देखिए कि Krishna का अधरामृत का जो है वो महाप्रसाद के रूप में हमें पान कर रहा, करने को मिलता है। इसका अर्थ है कि कई जन्मों जन्मों की सुकृति जो है वो हमें मिली हुई है और देवताओं को भी अलभ्य है। जैसे हम कथा सुन, सुन रखे हैं कि किस प्रकार से शिवजी को एक बार जब महाप्रसाद मिल जाता है तो वो नारद मुनि के द्वारा तो वो तांडव नृत्य कर लेते हैं, फिर पार्वती को जो मिलता है तो पार्वती बेहोश हो जाती है। तो इस प्रकार से ये भगवान का महाप्रसाद देवताओं को भी अलभ्य है। कई जन्म जन्मांतर तक पुण्य कोई व्यक्ति करता है तब उसे सुकृति कहा जाता है और उसके बल पर जाके उसका एक लव, उसका एक कण मात्र जो है वो महाप्रसाद का आस्वादन किसी व्यक्ति को मिल सकता है। ए सब तोमार कुटी नाटी छाड़ एई परिपाटी वेणुद्वारे काहे हर प्राण आपनार हासी लागी नह नारीर वध भागी देह निज अधर अमृत दान।
<clears throat> इसलिए हे Krishna, अपनी जितनी चालें इतनी दक्षता से चल रखी है उन सबको त्याग दो। तुम्हारा कुटीनाटी छाड़े ही परिपाटी, इन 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 दक्षता पूर्वक इन्हें जो आप त्याग कर दो। वेणु द्वारे कहाँ हरे प्राण, वेणु के द्वारे आप हमारे प्राण को ही हरण कर रहे हो। अपनार हँसी लागी, अरे लोग, लोग हंसेंगे और अपनी हँसी और उपहास के साथ आप न, नह नारीर वध भागी, ये जो नारियों का वध हो रहा है उसमें जो आपका परिहास है और आपकी वेणु की ध्वनि है, इन लोगों को जो है वो पकड़ा जाएगा। नारियों के वध के लिए यही जो है वो भागीदार है। इसलिए देह निज अधरामृत दान, आप जो है वो हमें अपने इस अधरामृत का जो है वो पान करा दीजिए। इस प्रकार से महाप्रभु उसका आस्वादन कर रहे हैं। परम दुर्लभ एई Krishna अधरामृत, तहा यही पाए तार सफल जीवित। इस प्रकार से Krishna के अधरामृत का जो पान है, कोई व्यक्ति जो उसे प्राप्त कर लेता है उसका जीवन जो है वो सफल समझना चाहिए। कह राम राय किछु सुनीते होय मन, भाव जानी पड़े राय गोपीर वचन। फिर महाप्रभु और रामानंद राय से कहते हैं कि कुछ सुनाओ, कुछ सुनने की इच्छा मैं रख रहा हूँ। तो फिर रामानंद राय जो श्रीमद् भागवत का और एक दशम स्कंद के इक्कीसवें अध्याय गोपियों के बीच में चर्चा हो रही है, इसका एक श्लोक सुनाते हैं। गोप्यः किम आचरत अयम कुशलम स्म वेणुर, वो श्लोक उसकी जो है वो चर्चा करना प्रारंभ करते हैं। <clears throat> और महाप्रभु अभी स्वयं उस श्लोक का अर्थ सुनाते हैं। तो देखिए Chaitanya Charitamrita में जगह जगह पर महाप्रभु जो है वो श्रीमद् भागवत का जो है वो पान करते हैं। तो जो व्यक्ति Chaitanya Charitamrita पढ़ेगा वो व्यक्ति निश्चित रूप से श्रीमद् भागवत को भी जो है वो पढ़ता ही है। तो वो श्लोक सुनाया गया राय रामानंद द्वारा। महाप्रभु अभी उस श्लोक का अर्थ करते हुए कुछ श्लोक आगे कहते हैं। गोपीगण कह सब करिया विचारे। गोपियां एक दूसरे के साथ चर्चा कर रही है और कहती है कि हे गोपियों जरा विचार करो। कोन तीर्थ कोन तप कोन सिद्ध मंत्र जप, एई वेणु कैल जन्मांतरे। कौन से तीर्थ स्थान में गई थी, क्या तप किया था, कौन से सिद्ध मंत्र का जप किया होगा इस वेणु ने, इस वेणु के वेणु को कितने जन्म जन्मांतर इस वेणु ने ये तप किया होगा, उसकी सफलता तो देखो क्या कर रही है। हे न कृष्णा धर सुधा, ये कैल अमृत मुधा, यार आशाय गोपी धरे प्राण। एई वेणु अयोग्य अति स्थावर पुरुष जाति, से सुधा सदा करे पान। अरे देखो देखो ये वेणु अयोग्य, ये बिल्कुल अयोग्य है Krishna का अधरामृत का पान करने के लिए। क्यों? क्योंकि ये तो स्थावर पुरुष जाति, ये तो स्थावर मतलब एक जगह रहने वाले और बाम्बू वृक्ष की ये अंश है, मतलब ये पुरुष जाति की है, लेकिन क्या करती है, सही सुधा सदा करे पान। ये Krishna के अमृत, अधर अमृत का हमेशा पान करती रहती है पुरुष होने के बावजूद। हे न Krishna अधर सुधा ये कैल अमृत मुधा, Krishna के अधर सुधा की क्या महिमा गाई जाए, ये अमृत को भी जो है वो लांग दी है। यार आशा गोपी धरे प्राण, और हम गोपियां उन अधरों के अमृत कभी हमें मिलेगा इस आशा के ऊपर हम हमारे प्राणों को बनाए रखी है। यार धन ना कहे तारे पान करे बलात्कारे, पीते तारे डाकी जानाय। तार तपस्यार फल देख इहार भाग्य बल, इहार उच्चिष्ट महाजने खाय। ये तो हमारा धन है, Krishna का अधरामृत ये तो हमारा धन है। ना कहे तारे पान करे बलात्कार, ये हमें नहीं दिया जा रहा है, लेकिन बलपूर्वक जो है ये वेणु ही आस्वादन कर रही है। पीते तारे डाकिया जाना है, और ये केवल आस्वादन ही नहीं कर रही है, ये इसका एडवर्टाइज भी कर रही है, दूसरों को बोल रही है कि देखो मैं पी रही हूँ, मैं पी रही हूँ, तुम्हें नहीं मिल रहा है, तुम्हें नहीं मिल रहा है। इस प्रकार से हमारे अंदर ईर्ष्या उत्पन्न कर रही है। तार तपस्या फल देख इहार भाग्य बल, क्या तपस्या की होगी इस वेणु ने, क्या उसके भाग्य की सीमा है, कोई जान ही नहीं सकता। इहार उच्चिष्ट महाजने खाए, कि बड़े बड़े महान भक्तों को Krishna का प्रसाद मिलता है, वो भी इस वेणु का झूठा ही होता है। तो ये वेणु का जो है वो महाप्रसाद, उसका वर्णन है। अभी वेणु से उनका ध्यान हट रहा है और उस वृक्ष की तरफ जा रहा है जिनके वंश में ये वेणु आती है। निज अंकुरे पुलकित पुष्पे हास्य विकसित, मधुमिशे वहे अश्रुधार। वेणुरे मानी निज जाति आर्यर येन पुत्र नाती, वैष्णव हैले आनंद विकार। जिस प्रकार से किसी कुल में वैष्णव उत्पन्न हो जाता है तो सारे कुल वाले लोग जो है वो नाचते हैं, गाते हैं। वेणुरे मानी निज जाति, उसी प्रकार से ये वृक्ष नदियों के तट पे वो मानते हैं कि ये वेणु हमारी, हमारी वंशज है, और ऐसा कह के वो नाच रहे हैं, गा रहे हैं, प्रसन्न हो रहे हैं, क्योंकि वेणु Krishna के अधरामृत का आस्वादन कर रही है। निज अंकुरे पुलकित, उनके जो अंकुर हैं वो अंग पुलकित हो रहे हैं। पुष्पे हास्य विकसित, वो हंस रहे हैं और उनकी हंसी मानो फूलों के रूप में विकसित हो रही है। मधुमिशे वहे अश्रुधार, और जो वृक्षों से मधु आ रही है, मधु टपक रही है, वो माने उनके अश्रु के समान है। कितने वो आनंदित हो रहे हैं जब वो देख रहे हैं कि उनके ही वंशज, ये वंशी जो है वो Krishna के अधरामृत का पान कर रही है। वेणुर तप जानिय बे सेई तप करी तबे, ए अयोग्य अमरा योग्य नारी। याना पाइया दुखे मरी अयोग्य पिये सहिते नारी, तहा लागी तपस्या विचारी।
वेणुर तप जानी अबे, ये वेणु ये अयोग्य है, Krishna के अधरामृत का पान करने के लिए वेणु बिल्कुल अयोग्य है और हम हमारी जैसी नारियां गोपियां ये योग्य है। वेणुर तप जानी अबे सही तप करी तबे, ये वेणु ने क्या तपस्या की है इसको हमें समझना चाहिए और हमें भी उस प्रकार के तप में लगना चाहिए। याना पाइया दुखे मरी, उस अधरामृत का पान हमें तो नहीं हो रहा है इसलिए हम मर रहे हैं, और उससे बड़ा दुख क्या है कि जो अयोग्य वंशी है उसे Krishna के अधरामृत का पान हो रहा है, इससे तो और हमारा दुख जो है वो अयोग्य सही सही ना पारी, उसे हम लोग जो है वो सहन नहीं कर रहे हैं। ऐसा जो है तहा लागी तपस्या विचारी, इसलिए गोपियां एकत्रित आके चर्चा कर रही है कि ये वेणु ने जो तपस्या की है उस तपस्या का विचार हमें भी करना चाहिए और हमने भी वो तपस्या में अपने आप को लगा देना चाहिए। एते प्रलाप करी प्रेमावेशे गौरहरि संगे लैया स्वरूप राम राय। इस प्रकार से महाप्रभु प्रलाप करते थे प्रेमावेश में गौरहरि, राय रामानंद और स्वरूप दामोदर, इनको लेके उनका जो है वो प्रेम का विलाप हुआ करता था। कबू नाचे कबू गाय भावावेशे मूर्छा याय एही रूपे रात्रि दिन याय। इस प्रकार से कभी नाचते हुए, कभी गाते हुए, कभी मूर्छित होते थे महाप्रभु। इस प्रकार से जो है वह Krishna प्रेम का आस्वादन दिन और रात जो है वो इसी प्रकार से किया करते थे। स्वरूप रूप सनातन रघुनाथेर श्री चरण शिरे धरी करियार आश। स्वरूप दामोदर, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ Das गोस्वामी, इनके चरणों की वंदना मैं करता हूँ और जिनकी चरणों की धूल मैं अपने सर पर रखता हूँ। Chaitanya Charitamrita अमृत हैते परामृत गाय दीन हीन Krishna Das. तो इस प्रकार से chaitanya charitamrita क्या है? अमृत हैते परामृत। chaitanya charitamrita जो है वो अमृत से भी पर अमृत, पर मतलब ऊपर, अमृत से भी ऊपर ऐसा चरिता, chaitanya charitamrita है जिसको मैं आप सब भक्तों को सुना रहा हूँ। और ऐसे बड़े भक्त स्वरूप रूप सनातन रघुनाथ इनके चरणों में मैं अपना सिर रखकर chaitanya charitamrita का गान कर रहा हूँ। ऐसे जो है वो कविराज गोस्वामी कहे के यहाँ पे विराम देते हैं। तो इसी प्रकार से जब रात और दिन Chaitanya महाप्रभु जो है वो बिताया करते थे, ये ये लीलाएं जो है वो महाप्रभु ने जो आस्वादन किया, ये ब्रह्मा जी को भी अगोचर है, ब्रह्मा जी को भी नहीं सुनने को मिलता, जो कृष्णदास कविराज गोस्वामी और श्रील प्रभुपाद जी के कृपा के कारण जो है वो हमें थोड़ा बहुत उनका आस्वादन करने का मौका जो है वो इस अंत्यलीला में जो है वो मिला हुआ है। तो इस प्रकार से जो महाप्रभु और अलग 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 जो है वो लीलाएं किया करते थे। और अभी और एक इस प्रकार का वर्णन आने वाला है और बिल्वमंगल ठाकुर और इनके द्वारा रचित कई सारे जो श्लोक है उनका आस्वादन महाप्रभु राय रामानंद और स्वरूप दामोदर इनके साथ कैसे करते हैं, इसे यदि आपको सुनना है तो आप बने रहिए। केवल आखिरी चार, चार दिन हमारे शेष है, तो इसमें हमारी अंत्यलीला जो है वो इसका अंत होने वाला है। लेकिन जैसे जैसे अंत हो रहा है उतनी ये लीलाएँ और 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 मधुर होती जाएगी और उसका जो है वो हमें आस्वादन करने को मिल रहा है। तो मिलेंगे हम शाम को कल ठीक साढ़े पाँच बजे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Hare Krishna. ग्रंथराज श्री Chaitanya Charitamrita की जय। कृष्णदास कविराज गोस्वामी पाद की जय। श्रील प्रभुपाद की जय।